हलो फ्रेंड्स मैं अमित मालविया एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूटूब चैनल के एक और नए वीडियो में तो अब आपको इस काम के लिए बेंक जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि NPCI की तरफ से एक नई सर्विस को स्टार्ट किया गया है जिसके माध्यम से आप अपनी बेंक में आधार कार्ट को सीड कर सकते हैं आप अपने बेंक अकाउन में डिविटी को इनेबल कर सकते ह आप अपने आधार कार्ट को NPCI के साथ में लिंक कर सकते हैं दोस्तो इस से बेनेफिट ये होता है कि गोर्मेंट के द्वारे अगर किसी बी तरह की स्कीम का अगर आपको पैसा लेना है अगर आपको गोर्मेंट से किसी बी तरह की स्कॉलर्शिप को लेना है तो वो सारा का स जाड़ा है या आपको जहें अपने bank account में dbt को enable करना है तो आप जहें NPCI के इस वाली service का कैसे use करेंगे completely step by step process आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ तो वीडियो आप सभी के लिए काफी जादा informative होने वाला है तो वीडियो को like अभी से कर लीजिए और इस वाली website को open कर लेना है npci.org.in इस वाली website का direct link मैंने आप लोगों को नीचे वीडियो के description में भी provide कर दिया है तो वहां से जैसी आप click करेंगे तो आप जहें इस वाले page पर redirect कर दिया जाओगे अभी दोस्तों यहां पर आपको जहें कुछ इस तरह का interface page देखने के लिए म जाते हैं तो यहां पर आपको जहें लास्ट में option मिलता है भारत आधार seeding enabler base का तो आपको जहें इसी वाले option पर click कर देना है तो अभी आपके सामने यहां पर जहें आधार seeding का कुछ इस तरह का farm open हो जाता है अभी आपको simply यहां पर करना क्या है यहां पर आपको जहें seeding वाले option को select कर लेना है उसके बाद यहां पर आप जहें fresh seeding करना चाहते हैं या एक ही bank में आपका जो है दो account है आप जहें एक account से दूसरे account में अपने dbt को transfer करना चाहते हैं तो आप second वाले option का use कर सकते हैं और अगर माल लीजी आपका ऐसे किसी bank में पहले से dbt enable है जिसका कि आप use नहीं कर सकते हैं जो bank में आपका पैसा जा रहा है तो आपको पैसा निकालने में दिक्कत हो रही है तो उस condition में यहां पर आप जो है अपने dbt को उस bank से दूसरे bank में move भी कर सकते हैं उसके लिए आप जो है तीसरे वाले option का use करेंगे तो हम यहां पर phrase dbt enable करना चाह करने के लिए मिल जाती है अब दोस्तों यहां पर जो 25 बैंक के आपको देखने के लिए मिल रही है इन किसी भी बैंक में आप जो है अपना dbt घर बैठे ओनलाइन तरीके से enable कर सकते हैं ट्रांसपर कर सकते हैं तो यहां पर आपको जो है नपी सी आई की गई है और भी जैस अकाउंट में आपको जो है dbt को enable करना है account number यहां पर provide कर देना है account number को एक बर यहां पर फिर से confirm कर देना है term condition को आपको चिक्माग करना है scroll down करके नीची की तरफाना है इस वाले केपचा को आपको यहां पर feel करना है and यहां पर आपको proceed वाले बटन पर click कर देना है जैसी आप proceed वाले बटन पर click करेंगे तो आपका जो भी आधार card के साथ में registered mobile number है उस पर एक OTP भेजा जाएगा OTP आप यहां पर verify कर देते हैं तो आपको स्क्रीन पर congratulations का message शो कर दिया जाएगा अब दोस्तों जैसी आपका congratulations का message यहां पर आपको मिल जाता है तो 24-48 घंटे में आपका जो आधार card है या जो भी आपका bank account है उसमें dbt को enable कर दिया जाएगा उसका status आप जो कैसे check करेंगे कि आपका bank account है उसमें dbt enable हुआ की नहीं हुआ तो उसके लिए यहां पर आपको जो है इसी वाले arrow के निशान पर click कर देना है यहां से आप जो है अपनी status को भी check कर सकते हैं और यहां से आप जो है अपने dbt के status को map भी कर सकते हैं अगर पहले से किसी bank के साथ में है तो यहां पर आप जो है simply इस वाले option पर click कर तो यहाँ पर आपको यहां पर देख सकते हैं आपका आधार नमबर आपको यहांपर बता दिया जाएगा आपका डीटी इनेबल ऐ कुछ इस तरह से जाएगा। इस वाले bank के साथ में आपका जो dbt है वो enable है तो इस तरह से आप जो अपना status भी check कर सकते हैं और जो request आपने डाला है अगर आपको उसका status check करना है तो यहाँ पर आपको check your service का option मिलता है आप यहाँ पर click करेंगे यहाँ पर आप जो service को select करेंगे आधार setting का यहाँ पर जो reference number आपको provide किया गया है reference number डालेंगे इस वाले capture को यहाँ पर feel करेंगे और check status वाले button पर click करके आप जो अपनी service का status भी यहाँ से check कर सकते हैं जो application आपने आधार dbt के लिए किया था उसका आप यहाँ पर status देख सकते हैं तो दोस्तो इस तरह से आप जो ए NPCI की इस नई वाली facilities का use करके 25 बेंकों में online तरीके से घर बेठे अपना dbt enable कर सकते हैं अपना आधार card जो है NPCI के साथ में link कर सकते हैं आई होग कि आज की वीडियो आप सभी के लिए काफी ज़्यादा information रही होगी तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like कर लीजिए चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को subscribe जरूर से कर लीजिए मैं मलता हूँ अफसे नए एक्स वीडियो में किसी नई information के साथ तब तक के लिए आप अपना खयाल रखिए जै हिन जै भारत